हमारा प्रश्ण कहता है आटे और चीनी के मिश्रन से क्या चीनी को पिठख करना समभब है अगर आटा और चीनी को हमने मिला दिया है तो क्या वो अलग हो जाएगा अगर हाँ अगर हो जाता है तो आप इसे कैसे करेंगे सबसे पहले देख लिए किस किसी जो को मिलाया गया है आटा और चीनी को मिलाया गया है, अब इसके मिश्रन को हमें कहा जा रहा है कि आपको अलग करना है, तो सबसे पहले मैं बता दूँ, यहां आटे और चीनी के मिश्रन को भी अलग किया जा सकता है, दोनों को अलग-अलग किया जा सकता है, आटे और चीनी के मिश्रन को इस वि जाएगा और इस विधी को हम क्या कहते हैं चालंग विधी कहते हैं तो आठे और चीनी को अलग करने के लिए हम चालंग विधी का उप्योग कर सकते हैं